हेलो फ्रेंड्स, तो आज से फाइनली हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना न्यू चैप्टर probability. तो हम देख रहे थे अपनी biostatistics B pharmacy eight semester और इसकी यूनिट सेकंड को हमने स्टार्ट कर दिया था। तो यूनिट सेकंड का चैप्टर वन हमारा ऑलरेडी डन है और आज से हम स्टार्ट करना है इसका चैप्टर सेकंड। वैसे मैंने सोचा था कि जो probability हमारा चैप्टर सेकंड है इसको वन वीडियो मतलब कंप्लीट आपको Cover कराएं, लेकिन एक तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी क्योंकि आपको बताया कि ये अभी हम जो है मैथ ही एक तरह से पढ़ रहे हैं और एक एक क्वेश्चन सॉल्व कराने में तीन चार मिनट तो ऐसे ही चले जाते हैं, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती और ये मतलब टॉपिक ही ऐसे हैं कि आपको समझने के लिए थोड़ा सा रिलैक्स माइंड और प्रैक्टिस आपको दबा के करनी है, तो इतना ज़्यादा आप नहीं अ, मतलब कर सकते एक बार में, तो इसीलिए हम इसको टॉपिक वाइज ही समझेंगे। तो आज बेसिकली मैं क्या करने वाला हूँ कि आपको probability के बारे में बताने वाले हैं और डेफिनेशन क्या होती है और ये कंसेप्ट ही क्या है, क्योंकि एक बार आपका अगर जनरल कंसेप्ट probability का समझ गए ना अच्छे से, then जो आगे के टर्म आने वाले हैं बाइनोमियल, नॉर्मल या ये हमारा पॉइजन, ये वाले आप टर्म अच्छे से समझ सकते हो। पहले आपको जनरल टर्म की probability एक्चुअल में होती क्या है इसको आपको समझना पड़ेगा। और साथ में हम ये भी देखेंगे कि जो probability है वो हमारी pharmacy में मतलब यार हम पढ़ ही क्यों रहे हैं। आप लोग सोच, आप बहुत लोगों ने क्या है टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में मतलब आपने पढ़ा है ये सब्जेक्ट, टेंथ में तो था ही था, अच्छे से था, तो आप अच्छे से इसको पढ़ चुके हो। थोड़ा बहुत अगर रिवीजन हो जाएगा ना आपको सारा कुछ अच्छे से याद आ जाएगा। पर वही क्वेश्चन कि भाई क्यों, आखिर क्यों हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। बाकी तो भाई सॉल्व तो करनी है, तो इसमें से एक न्यूमेरिकल आता है हमारा, या तो बाइनोमियल पे आ जाएगा या पॉइजन पे आ जाएगा। लेकिन इनको समझने के लिए आपको बेसिक वाले ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फर्स्ट वीडियो है तो आपको ये समझनी ही समझनी पड़ेगी। तो चलिए फिर probability को समझते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। चलिए, तो अगर हम सिंपल बात करें कि probability एक्चुअल में होती क्या है, तो हम बोल सकते हैं कि ये एक हमारी उम्मीद है। क्या है? हमारी उम्मीद है या चांस है या पॉसिबिलिटीज है, नहीं समझे? चलो सिंपल मैं आपको बोलूँ कि मान लो भाई बहुत लोग हैं जिनकी गर्लफ्रेंड वगैरह नहीं है। बहुत लोग कहते हैं सर ऐसे एग्जांपल ना दिया करो पेरेंट्स के सामने, तो कुछ नहीं होता यार, आप ग्रेजुएशन में हो, B Pharmacy कर रहे हो, थोड़ा बहुत चलता है, बट इससे थोड़ा समझ में आप लोगों को जल्दी आता था, इसलिए इंटरेस्ट भी आ जाता है। तो मान लो कि बहुत लोगों की भाई गर्लफ्रेंड वगैरह नहीं है और वो क्या करते हैं कि उनको बनानी है। तो अब मान लो आप किसी को प्रपोज करने जा रहे हो, तो प्रपोज करने जा रहे हो तो भाई दो ऑप्शन है कि या तो वो हाँ करेगी या फिर ना करेगी। अब ये इसके भी उम्मीद ऐसा थोड़ी कि फिफ्टी फिफ्टी है, भाई आपको उम्मीद क्या है कि भाई कर सकती है या नहीं कर सकती। आपको मान लो बहुत कोई क्लोज है आपसे, मतलब पसंद भी करते हो एक दूसरे को, तो चांस है कि वो कर सकती है। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर एक आप चांस ले रहे हो, यानी कि रिस्क ले रहे हो कि भाई कर भी सकती है नहीं भी कर सकती है। तो देखा जाए यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है कि या तो हाँ करेगी या ना करेगी। तो यही है कि यहाँ पर आप probability का यूज कर रहे हो कि भाई क्या पता हाँ कर दे, क्या पता ना कर दे। तो यही है कि कितने परसेंट चांस है, कोई कहेगा भाई ट्वेंटी परसेंट चांस है हाँ कर सकती है क्योंकि उसे कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई कहेगा एट्टी परसेंट चांस है भाई वो तो बहुत क्लोज है हाँ कर देगी, कोई कहेगा फिफ्टी फिफ्टी समझ लो कि हो सकता है नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर जो आप चांस निकाल रहे हो यही एक्चुअल में क्या है, आपकी probability कहलाती है कि यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, कोई भी चीज़ों में उम्मीद लगा रहे हो कि वो कितनी पॉसिबिलिटीज है, कितना हो सकता है, कितने चांसेस है उस चीज़ के। अब देखा जाए एक तरह से तो आप अपने पूरे मतलब जीवन काल में हम पूरे अपनी लाइफ उसमें घिरे हुए हैं probability से कैसे है, आप एग्जाम देने जा रहे हो तो भाई चांस है कि आप टॉप कर जाओ, चांस है कि आप पास हो जाओ, चांस है कि आप फेल हो जाओ। अब मान लो कल आपका एग्जाम है और आज आप जो पढ़ाई कर रहे हो, अब अगर आपको ये लग रहा है कि भाई अच्छे से आपने पढ़ाई नहीं की, आपके चांस ज़्यादा है कि भाई कल फेल हो सकते हो, तो आप पूरे रात बैठ के आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन आप बैठ कर पढ़ोगे। तो देखा जाए इसी तरह से probability हमारी चल रही है। तो अगर सिंपल हम बोलें तो probability एक तरह से हमारी उम्मीद, पॉसिबिलिटी या चांसेस है किसी भी चीज़ के आने के, और इससे हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कोई भी चीज़ को। अब जैसे सिंपल वही मैंने आपको बताया, आप गर्लफ्रेंड, गर्लफ्रेंड बनाने जा रहे हो, आपने पूरा कैलकुलेट कर लिया कि भाई इतना हो सकता है उतना, तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि भाई 80% चांस है कि वो हाँ कर दे, और जब इतना चांस होगा तभी रिस्क तो आप ले ही सकते हो। तो आप क्या करोगे, फटाफट रिस्क लोगे और उसको प्रपोज करने चले जाओगे। तो यही होता है कि ये आपको प्रिडिक्ट करने में आपकी चीज़ों को हेल्प करते हैं कि क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। अब थोड़ा सा प्रोफेशनल टर्म में समझते हैं कि probability क्या होती है। तो मान लो मेरे पास ये क्या है, एक कॉइन है। अब इस कॉइन में आपको जो ये वाला एरिया दिख रहा है इसको हम हेड बोलते हैं, और जो इधर का है उसको हम टेल बोलते हैं। अब मैं क्या करूँ, इस कॉइन को मैं क्या करूँ, टॉस करूँ, तो भाई दो चांस है कि या तो हो सकता है कि ये हमारा हेड आ जाए, या हो सकता है अगर सिक्का हमारा कॉइन ऐसे गिर जाए तो टेल आ जाए। तो क्या आ सकता है, तो इसी की पॉसिबिलिटी, इसी को निकालते कि भाई हेड आएगा कि टेल आएगा, तो इसके क्या चांस है कि हेड आए, क्या चांस है कि टेल आए, इसी को निकालने की चीज़ को हम क्या बोलते हैं, probability. तो एक तरह से ये हमारा क्या है, एक मेजर करने का मेथड है जिससे हम किसी भी चीज़ की पॉसिबिलिटीज़ को मेजर करते हैं। तो आल्सो हम डिफाइन कर सकते हैं कि it is the measurement of possibilities of any event या ऑक्यूरेंस। कोई काम हम करते हैं तो उसके चांसेस क्या है कि ये आएगा, चांस क्या है कि वो आएगा, उसी चीज़ को हम कैलकुलेट करते हैं इस probability के अंदर। तो अगर मान लो मेरे पास ये कॉइन है और मैं आपसे पूछूं कि भाई हेड आने के क्या चांस है, तो अगर मैं क्या करूँ, इसको टॉस करता हूँ, मान लो ये है, तो ऑब्वियसली बात है कि हो सकता है कि भाई हमारा क्या आ जाए, हेड आ जाए, यहाँ पर जल्दी हो जाए, टाइम नहीं है, टेल आ गया, तो हो सकता है कि हमारा कभी टेल आ जाए, हो सकता है कभी हमारा क्या आ जाए, हेड आ जाए, टेल ही आ रहा है बार बार। तो दोनों के चांस हमारे क्या है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, हो सकता है हेड आ जाए, हो सकता है हमारा टेल आ जाए। तो अगर मैं यहाँ पर बोलूँ कि मैंने सिक्का एक बार उछाला, तो एक बार सिक्का उछालने में हमारा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है कि भाई मैंने उठाया, क्या पता हेड आ जाए, क्या आ जाए, टेल आ जाए, तो फिफ्टी परसेंट चांस है कि हेड आ जाए, फिफ्टी परसेंट चांस है कि टेल आ जाए। तो यही हमने किससे फाइंड आउट किया, probability से। कैसे किया, तो इसके लिए हमारा फॉर्मूला वगैरह सब होता है। तो अब थोड़ा सा चलिए टेक्निकल टर्म में समझते हैं। तो डेफिनेशन अगर इसको हम डिफाइन करें, वही हमारा मेन है। तो it is the chance of occurrence of an event. Event क्या होता है, कोई भी चीज़, यानी कि जो मैं ये कॉइन को क्या कर रहा हूँ, उछाल रहा हूँ, तो ये मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया, ये मैंने पूरा जो फंडा हुआ है, तो कॉइन को कॉइन को उठाना और उछालना, ये पूरा एक हमारा इवेंट हो गया। तो ये चांस ऑफ ऑक्यूरेंस है, ऑक्यूरेंस मतलब कोई चीज़ आ रही है वो है। तो यही इसकी एक सिंपल सी डेफिनेशन है, वरना हम इसको कुछ इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि probability can be defined as it is the ratio of number of favourable outcome to the total number of outcome of an event. यानी कि हमको जो फेवरेबल आउटकम, जो आउटकम हमको चाहिए वो अपॉन में हमारा नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम आएगा। जैसे सिंपल मैंने यहाँ कॉइन के एग्जांपल से अगर हम समझे, पहले फॉर्मूला समझ लो कि यहाँ पर हम इस तरह करते हैं पी और ब्रैकेट में हम यहाँ पर ई लगाते हैं, तो ई हमारा क्या है, जो भी फेवरेबल आउटकम हमको चाहिए वो, और यहाँ पर ऊपर नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स, नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या हो गए। अब इसका एग्जाम्पल समझो, मान लो मैंने कॉइन था ये वाला, और मैंने इसको उछाला, ठीक है। तो भाई मैंने इसको टोटल यहाँ पे उछाला। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि टेल्स आने के क्या चांस है, कि भाई हमारा टेल आएगा ये, इसके क्या चांस है। तो इसके लिए हम यहाँ पर कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, तो फेवरेबल जो हमको चाहिए, तो हमको क्या चाहिए यहाँ पर टेल चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे ये फॉर्मूला है ऊपर, तो इसमें हम क्या करेंगे, देखो पी इज इक्वल टू यहाँ क्या करेंगे, टेल लिख दिया हमने, T for tail, H for head. अब नीचे टोटल नंबर ऑफ आउटकम, अब टोटल नंबर भाई हमने एक बार कौन तो दो ही ऑप्शन है, या तो हमारा हेड आएगा या टेल आएगा। तो मैंने यहाँ पर दो काउंट कर दिए, तो एक हमारा या तो हेड आ सकता है अपॉन यहाँ पे दो हो गए, यानी कि हेड भी आ सकता है प्लस हमारा टेल भी आ सकता है। तो अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो वन अपॉन में यहाँ वन वन प्लस हमारा टू हो जाएगा। तो हमारे जो टेल आने के चांस है वो हमारे कितने वन बाई टू चांस है यहाँ पर। तो इस तरह से हम probability निकाल सकते हैं कि हम यहाँ करेंगे वन बाई टू चांस है। अब वैसे तो हमारा यहीं तक आंसर हो जाता है, आपको ज़्यादा सॉल्व नहीं करनी, लेकिन अगर मैं सॉल्व करूँ जीरो पॉइंट फाइव आएगा और परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो हमारा फिफ्टी परसेंट चांस है। इसलिए मैं बोल रहा था कि हमारा क्या है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इसमें चांस होता है। तो ये आपको केवल यहीं तक सॉल्व करना है कि वन बाई टू आपने निकाल दिया, आपका ये डन हो गया। अगर मैक्सिमम से मैक्सिमम करना है तो इसको आप जीरो पॉइंट फाइव कर दोगे और आपका काम यहाँ पे डन हो जाएगा। तो इतना आपको ये करना होता है। अब एक नई चीज़ और समझ लो, इसमें क्या होती है कि जो probability है वो हमारी ऑलवेज क्या रहने वाली है, बंद रहने वाली है, यानी कि टोटल probability हमारी ऑलवेज क्या रहती है, बंद रहती है। कैसे रहती है, तो इसको यहाँ पर ये समझो कि मैंने क्या बोला, यहाँ पर मान लो मैंने टेल की निकाल ली कि हमारी क्या जीरो पॉइंट फाइव है। अब मैं अगर यहाँ पर बोलूँ कि मुझे हेड की निकालनी है तो probability ऑफ हेड हम इस तरह निकालते हैं यहाँ पर। अब ऊपर हमारा क्या है, फेवरेबल आउटकम हमारा हेड आ जाएगा और नीचे हमारा हेड प्लस टेल दोनों आ जाएगा। तो हेड के आने के चांस क्या है, एक बार आ सकता है और एक बार हेड आ सकता है, एक बार टेल आ सकता है। अब जहाँ करेंगे वन बाई, इन दोनों करेंगे वन बाई टू, तो इसके भी क्या आएगा वन बाई टू आ गया। अब एक और चीज़ मैंने क्या बोली, टोटल हमारी जो probability है ऑलवेज हमारी बन रहती है। तो अगर मैं कह रहा हूँ P is equal to total probability निकालूँ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, P is equal to head plus P is equal to यहाँ पर टेल, यानी कि दोनों की probability. तो probability हेड की क्या है हमारी जीरो पॉइंट फाइव आई और probability टेल की हमारी जीरो पॉइंट फाइव आई, दोनों को ऐड करेंगे तो वन, यानी कि ऑलवेज हमारी जो probability टोटल आउटकम हमारी probability रहेगी वो हमारी कितनी रहेगी, वन रहेगी। तो इससे आप क्या कर सकते हो, क्रॉस चेक कर सकते हो कि आपकी probability का जो आंसर आया है वो ठीक आया कि नहीं। मैं आपको करके दिखाऊंगा आगे क्वेश्चन में, बस अभी आप थोड़ा सा बेसिक फंडा समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये कहानी यहाँ पर समझ गए होंगे। तो यही मैं बोलता हूँ कि probability हमारी कभी एक से ज़्यादा नहीं होगी, एक हो सकती है लेकिन एक से ज़्यादा कभी नहीं होगी। और यहाँ पर जीरो से कम, यानी कि नेगेटिव में तो कभी जानी ही नहीं है वो, ना जीरो से कम में जानी है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आप बेसिक से धंधा समझ गए यहाँ पर। अब यहाँ पर कुछ बात समझते हैं कि Pharmacy में हमारे लिए ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। तो सिंपल देखा जाए कि स्टैटिक के अंदर तो हमारा इसका बहुत रोल है डिसीजन मेकिंग करने में। कोई भी आप इतने आपने अब तक पढ़ा है स्टैटिक वगैरह में, तो कौन से डिसीजन लेने इन सब के लिए एक तरह से फॉर्म का काम करती है, फाउंडेशन जनरेट करनी, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है सिंपल देखा जाए। दूसरे चीज़ में देखा था एडीआर के चांस कितने, कोई दवा बना रहे तो कितने परसेंट चांस हो सकते हैं, कितनी probability है कि वो दवा असर करेगी, कितनी probability वो असर नहीं करेगी, इनके बारे में, साइड इफेक्ट के बारे में। बाकी डिमांड ऑफ न्यू ड्रग, जब कोई न्यू ड्रग बनाते हैं तो डिमांड चेक करते हैं कि वो न्यू ड्रग हमारी चलेगी कि नहीं चलेगी, कितने परसेंट चांस है कि वो हमारी न्यू ड्रग चलेगी। तो इस तरह हम यहाँ प्रिडिक्शन कर सकते हैं। बाकी प्रोडक्शन कॉस्ट हमारी कितनी एस्टिमेट निकाल सकते हैं। तो ये कुछ बातें हैं जो हम Pharmacy के अंदर इन्वॉल्व करते हैं।
ये ऐसे वैसे आएगा नहीं, बस मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन समझ लो, then हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, then हमारा ये इंट्रोडक्शन वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर यहाँ पर हम एक्सपेरिमेंट्स के बारे में बात करें कि डेफिनेशन में एक्सपेरिमेंट, इसी को हम इवेंट बोलते हैं। तो ये हमारा क्या है कि an operation in which we get outcomes, यानी कि कोई भी हम जो ऑपरेशन करते हैं इसके अंदर हमको आउटकम्स मिल रहे हैं, यानी कि जो ऑक्यूरेंस मिल रहा है उसी को हम क्या बोलते हैं, इवेंट बोलते हैं। जैसे मान लो एग्जाम्पल है, मैंने ये कॉइन था तो कॉइन मैंने यहाँ उछाला, अब हेड आ रहा है कि टेल आ रहा है, तो ये पूरा फंडा हमको इसके अंदर आउटकम मिल रहा है कि हेड भी आ सकता है टेल भी आ सकता है। तो ये जो पूरी प्रोसेस थी, यानी कि पूरा ऑपरेशन था कि हमने कॉइन को लिया और ऐसे करके हमने उछाल के डाला, ये पूरा का पूरा फंडा हमारा इवेंट कहलाता है एक बार का। अब इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारी सैंपल स्पेस। तो सैंपल स्पेस क्या है कि it is the all possible outcomes, यानी कि जितने भी टोटल नंबर ऑफ हमारे आउटकम्स आ सकते हैं वही हमारे सैंपल स्पेस कहलाते हैं। इसको हम ऐसे डिनोट करते हैं। अब ये क्या चीज़ है, तो मान लो मैंने ये कॉइन था, अगर मैं इसको उछालूंगा तो भाई या तो टेल आएगा या फिर हमारा हेड आएगा। तो यहाँ पर हमारे क्या है, दो पॉसिबिलिटीज है कि या तो टेल आ सकता है या हेड आ सकता है। तो ये जो दो आउटकम है, इन दो आउटकम को हम सैंपल स्पेस बोलेंगे कि it is the all possible outcome. अब एग्जाम्पल के लिए मैं बोलूँ कि मैंने मान लो एक डाइस, यानी कि एक डाइस जो लूडो वगैरह आप खेलते हो, तो वो डाइस अगर मैं यहाँ पर फेंकूँ तो भाई चांस है कि कोई भी हमारी छः नंबर होते हैं उसमें एक से लेकर छः तक, तो कोई भी चांस हमारा आ सकता है, एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, कोई भी आ सकता है। तो वहाँ पर पॉसिबल का आउटकम कितने हैं, टोटल नंबर छः हो जाएंगे। एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी, पाँच भी, छः भी। तो टोटल वहाँ पर छः आउटकम्स हो जाएंगे। तो वो टोटल नंबर ऑफ जो आउटकम्स होते हैं पॉसिबल आउटकम, वही हमारा सैंपल स्पेस कहलाता है। तो एक तरह से बोला जाए तो ये हमारा मेन गोदाम है, यानी कि इसमें सारा कुछ हमारा भंडार है पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये हमारा सैंपल स्पेस हो गया। तो ये दो कहानी समझ गए, बाकी आपने स्टार्टिंग समझ ली। अब जनरल कुछ एग्जाम्पल समझते हैं, then जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन इनको समझेंगे, क्योंकि इसमें फॉर्मूले वगैरह यूज़ करने हैं। तो पहले आप मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाओ probability के लिए कि ये चीज़ होती क्या है, प्रैक्टिस कर लो नॉर्मल, और मैं एक एग्जाम्पल दूंगा वो आपको निकालना है, then आप जो है नेक्स्ट वीडियो से हम इसको करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर हम एक क्वेश्चन समझे कि इन अ बॉक्स, मान लो एक हमारा कोई बॉक्स है जिसके अंदर हमारी पाँच क्रोसिन की टैबलेट है और दस हमारी एस्प्रिन की टैबलेट है। तो अब यहाँ आता है find the probability of choosing Crocin and aspirin tablet. अब पहले हमें एक एक करके दोनों की probability निकालनी है कि क्रोसिन हमारा कितना हो सकता है और एस्प्रिन कितना हो सकता है। तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए मैं आपको थोड़े अच्छे अंदाज में इसको समझाता हूँ। तो सिंपल मैंने यहाँ पर क्या बोला, मान लो एक हमारे पास क्या बॉक्स है, तो ये हम ले लेते हैं एक बॉक्स हमारे पास। अब इसके अंदर क्या है, फाइव हमारी क्रोसिन टैबलेट है, तो फाइव हम यहाँ क्रोसिन कर देते हैं। उसके बाद यहाँ कितनी है, टेन एस्प्रिन की टैबलेट है, टेन हमने यहाँ पे एस्प्रिन की कर दी। अब मान लो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया, हमको पता नहीं कौन सी टैबलेट कैसी है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर मैं इसमें हाथ डालूँ और हाथ डाल के मैं एक टैबलेट उठाऊँ तो क्या चांस है कि वो हमारी क्रोसिन होगी या क्या चांस है कि वो हमारी एस्प्रिन होगी। तो इस तरह से हमारे क्वेश्चन आते हैं और ये हमारी probability एक्चुअल में कहलाती है। तो अगर मैं यहाँ पर सिंपल सबसे पहले हमको क्या है, सैंपल स्पेस निकालना है। सैंपल स्पेस मतलब टोटल आउटकम हमारे कितने होंगे। तो टोटल आउटकम क्या है हमारे पास, टोटल क्या है, पंद्रह टैबलेट हैं। तो अगर मैं यहाँ से हाथ डाल के निकालूंगा तो टोटल हमारे पास पंद्रह टैबलेट है, तो पंद्रह हमारे पास क्या हो जाएंगे, टोटल सैंपल आउटकम हो जाएंगे। तो ये हमारा हो जाएगा पंद्रह आउटकम।
अब यहाँ पर देखा जाए तो हमारे पास क्रोसिन कितनी है, तो अगर मैं यहाँ पर ला रहा हूँ नंबर ऑफ क्रोसिन, मैं इस तरह कर दूंगा सी करके, तो नंबर ऑफ क्रोसिन हमारी कितनी है, फाइव है। अब यहाँ पर नंबर ऑफ एस्पिरिन कितनी है, तो इसको मैं ऐसे डिनोट कर दूंगा, नंबर ऑफ एस्पिरिन हमारी कितनी है, टेन है। अब बस आपके सामने क्या है, सारी की सारी वैल्यूज आ गई। अब आपको क्या निकालना है, probability of choosing Crocin. तो क्रोसिन के लिए हम क्या करेंगे, पी is equal to यहाँ पर हम सी लगा लेंगे, तो हमने सी यहाँ पे लगा दिया, उसके बाद ऐसे कर देंगे। तो आपको पता है कि ऊपर हमारा कितना आएगा, number of favourable outcome upon number of total number of outcome. तो यहाँ पर यही हमारा फॉर्मूला है। अब फेवरेबल में सबसे पहले किसकी निकालनी, क्रोसिन की निकालनी है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ क्रोसिन डाल देंगे, ठीक है, अपॉन में। अब नीचे हमारा टोटल नंबर ऑफ आउटकम, तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम हमारे क्या है, यहाँ पर क्या है, वैसे तो पंद्रह है डायरेक्ट, लेकिन अगर देखा जाए तो क्रोसिन और एस्पिरिन दोनों के हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, number of Crocin plus number of हमारा एस्पिरिन हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा पूरा फॉर्मूला यहाँ पर जनरेट होता है, अच्छे से समझ लो सारी कहानी। तो नंबर ऑफ क्रोसिन हमारे कितनी आने के चांस है, फाइव है हमारे, तो ऊपर फाइव कर देंगे अपॉन इन दोनों को अगर ऐड करेंगे तो हमारा फिफ्टीन है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ आउटकम हमारे कितने हैं, फिफ्टीन है। अब इनको सॉल्व करेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा, पाँच दिया पंद्रह, यानी कि वन बाई थ्री आ गया। तो ये हमारी पॉसिबिलिटीज है कि हमारा क्रोसिन आ सकता है। सेकंड नंबर पे हमारा क्या है, नंबर ऑफ एस्पिरिन। तो अगर आपसे पूछे probability ऑफ एस्पिरिन, यानी कि कोई टैबलेट एस्पिरिन आएगी उसके क्या अंदर है, तो ऊपर हमारा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, तो अब फेवरेबल यानी कि जो हम चाहते हैं वो हमारी क्या है, एस्पिरिन है, तो ऊपर हम कर देंगे नंबर ऑफ एस्पिरिन कर देंगे अपॉन यहाँ पे नीचे टोटल नंबर ऑफ आ जाएगा। तो टोटल नंबर हमारे कितने हैं, यहाँ पर जो सैंपल स्पेस में टोटल नंबर आउटकम होते हैं तो हमारे फिफ्टीन है। तो यहाँ पर अगर हम वैल्यू ऐड करेंगे तो नंबर ऑफ ए हमारे कितने, एस्पिरिन आने के चांस कितने हैं, टेन है, और नीचे हमारा फिफ्टीन है। अगर इनको हम सॉल्व करेंगे तो five to the ten upon five three the fifteen, तो टू बाई थ्री हमारे यहाँ पर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो यही मैं समझा रहा हूँ कि इस तरह बहुत ही सिंपल है, आप इस तरह probability निकाल सकते हो, आपने छोटे पे निकाली भी होगी, ठीक है। बाकी ये फॉर्मूले मैं इसलिए बता रहा हूँ, थोड़ा बहुत आप अभी समझ लोगे ना, आगे आपको अच्छे से समझ आएगा। तो इसी तरह निकाल सकते हैं, टोटल पहले निकाल लो, फिर क्रोसिन के लिए हम ऊपर क्या करेंगे, क्रोसिन की वैल्यू रख देंगे, नीचे टोटल नंबर रख देंगे, फिर एस्पिरिन के लिए ऊपर एस्पिरिन की वैल्यू रख देंगे, नीचे टोटल रख देंगे, तो सारा निकल आएगा। अब जो मैंने आपको बताई थी कि ऑलवेज टोटल नंबर ऑफ हमारी जो होती है probability वो वन होती है, तो हम इसको क्रॉस चेक कर देंगे। मान लो मैंने इसको भी प्लस कर दिया, इसको भी प्लस कर दिया, दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो देखो सॉल्व करोगे आप अच्छे से एक आएगा, आप सॉल्व करके देख सकते हो, one by three plus two by three. अब यहाँ एलसीएम ले लेंगे थ्री, और यहाँ वन, यहाँ टू करेंगे three by three, three by three cut करेंगे वन। तो ऑलवेज जो probability टोटल रहेगी वो हमारी वन रहेगी, मतलब ये हमारी दोनों की probability क्या है, ठीक आई है। बाकी एक ऑप्शन और होता है इसको निकालने का, जैसे ये मैंने निकाला, मान लो मैंने आपको बोला कि probability हमारी मान लो क्रोसिन की कितनी निकल के आई, अभी हमने निकाली कितनी निकल के आई यहाँ पर वन बाई थ्री निकल के आई। तो अब क्या होता है कि अगर मैं यहाँ ले लूँ total number of probability is equal to one minus probability of Crocin. अब ये ऐसे क्यों बना, क्योंकि भाई हमको पता है कि जो एस्पिरिन है हमारा, ये एस्पिरिन है, तो अगर हम क्रोसिन की जो हमारी probability है वो वन बाई थ्री है, तो अगर हमको एस्पिरिन की probability चाहिए तो अगर हम इसकी probability माइनस कर दें, यानी कि क्रोसिन के आने के ना चांस होंगे तो एस्पिरिन की ऑटोमेटिक आ जाएगी। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बस इतना समझ लो कि भाई फॉर्मूला ऐसे समझो। मैंने क्या बताया, total number of Crocin plus total number of aspirin, ये हमारा ओवरऑल क्या होता है, टोटल नंबर ये होता है टोटल। तो हमारे दोनों की वैल्यू हमारी क्या होती है, वन होती है। तो अगर मैं क्या करूँ, दोनों की वैल्यू यहाँ पर वन कर दूँ, ये मैंने कर दिया P plus P equal to A, ये हमारी ओवरऑल जो होती है वन होती है। तो अगर मैं यहाँ पर क्रोसिन या एस्पिरिन किसी का भी फॉर्मूला बनाऊँ तो सिंपल हमारा बन जाएगा टोटल नंबर ऑफ एस्पिरिन, ये ये प्लस का इधर माइनस चला जाएगा, is equal to one minus P is equal to C. तो देखो इस तरह से ये फॉर्मूला है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये भी फॉर्मूला आपके आगे काम आएगा, इसलिए मैं अभी थोड़ा सा समझा रहा हूँ, बाकी आगे हम इसको डिटेल में समझेंगे। तो इस तरह से ये हमारा फॉर्मूला यहाँ पर बन सकता है, तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, बस थोड़ा सा आप समझ लो। तो ये हमारा यहाँ पर समझ के कैसे आता है। अब सेकेंड हम एग्जाम्पल समझे, find out probability of getting four when dice is thrown one, यानी कि मान लो कोई डाइस है हमारा, वो एक बार हमने थ्रो किया तो चार आने के क्या चांस है। तो आपको सिंपल यहाँ पर पता है कि कोई भी जो हमारा डाइस होगा, ये वाला डाइस है, इसमें पॉसिबल आउटकम्स कितने होंगे, पॉसिबल आउटकम्स हम कितने होंगे, छः है कि एक दो तीन चार हमारे छः आ सकते हैं। तो क्या क्या होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये हमारे पॉसिबल आउटकम्स है। अब यहाँ पर हमें probability निकालनी चार की, तो probability ऑफ फोर हम निकालेंगे तो ऊपर हमारा क्या है फोर, यानी कि जो हमारा आने की चांस है तो चार हमारा इसमें से कितनी बार है, एक बार आया है, तो ऊपर हमारा एक आ जाएगा, यानी कि एक बार चार हमारा आ सकता है। नीचे हमारा क्या है, टोटल नंबर ऑफ आउटकम छः है, तो यहाँ पर हमारा सिक्स आ जाएगा। तो probability हमारी इसकी कितनी हो जाएगी, वन बाई सिक्स हो जाएगी। तो इस तरह सिंपली आप निकाल सकते हो। वैल्यू मत रख देना चार, आप सोचो जहाँ पर आप चार उतार दो, नहीं, हमको नंबर लगाना है कि वो चीज़ हमारी कितनी बार आ रही है, इसको ध्यान रखना। मैंने यहाँ पर क्या लिखा, पाँच हमारे क्रॉसिंग टैबलेट है, तो पाँच क्रॉसिंग टैबलेट का नंबर है, यानी कि पाँच टैबलेट्स हैं, तो मैंने वो नंबर रखा। यहाँ पे चार हमारा उसका मतलब एक तरह से आइडेंटिटी है, लेकिन है तो एक ही वैल्यू ना, एक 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 दो तीन चार पाँच छः, छः हमारे पास तो ये हमारा एक नंबर है, उस नंबर को हमने यहाँ पर कर दिया कि एक हमारा चार जो है एक बार आ सकता है अगर हम डाइस को उछालते हैं तो। जैसे हमारे हेड टेल है वैसे हमारे ये नंबर है, ठीक है। अब इसमें मैं यहाँ पर थोड़ा सा और एग्जाम्पल थोड़ा सा टफ लेता हूँ, जिससे आपको ये ना लगे कि सर सिंपल ही समझाते हैं। In a single throw of two dice, अब हमने पहले एक डाइस फेंका था, यहाँ हम दो डाइस फेंक रहे हैं। Find the probability of getting a total four and eight. बस आपको जो है क्वेश्चन को समझना है, एक बार आप क्वेश्चन समझ गए, सॉल्व करना बहुत आसान है। तो यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं, आपके पास दो डाइस है, हमारे पास क्या हो गया यहाँ पर सिंपल देखा जाए तो अब हमारे पास यहाँ पर क्या हो गए, दो डाइस हो गए, यानी कि एक हमारे पास डाइस ये है, मान लो ये बना देता हूँ, ये एक हमारे पास दो डाइस हो गए। अब दो डाइस को हम एक साथ फेंक रहे हैं, तो भाई ऑप्शन हमारे इस तरह यहाँ पे आ सकते हैं। तो इन्होंने पूछा कि probability of getting a total four and eight, यानी कि हमारी जो probability है वो सम चार या आठ आना चाहिए। अब यानी कि सम आना चाहिए टोटल, इसको याद रखो टोटल फोर और एट, यानी कि सम चार या आठ आए, यानी कि दोनों डाइसों पर जो वैल्यू आ रही है उनके सम चार या आए। जैसे एग्जाम्पल का मान लो इस पर हमारी एक आ गई और इस वाले डाइस पर हमारा तीन आ गया, तो जब दोनों को सम करेंगे तो चार आएगा, तो ये एक पॉसिबल आउटकम हमारा हो सकता है। तो इस तरह के आउटकम आने की क्या probability है ये इन्होंने पूछा है। तो सबसे पहले हमको क्या निकालना है, वही मैंने आपको बताया, सैंपल स्पेस निकालना है कि टोटल नंबर ऑफ हमारे आउटकम्स कितने हैं। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो भी हमारी वैल्यू है, जैसे हमारे एक डाइस है तो एक डाइस पे क्या है, जैसे हमारा छः है तो एक डाइस को हम इस संख्या लिखेंगे और ऊपर हम एन लगा देते हैं। एन हमारा है number of times the dice throw, यानी कि डाइस को कितनी बार थ्रो किया जा रहा है। कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे मान लो कॉइन है तो कॉइन में हमारे दो मतलब हेड या टेल दो आउटकम्स होते हैं। तो अब मैं आपसे बोलूँ कि कॉइन को पाँच बार कॉइन किया गया है तो यहाँ पर टू एन कर देंगे और टू पे यहाँ पे क्या करेंगे, फाइव कर देंगे। तो इस तरह करके हम क्या कर सकते हैं, कॉइन के टोटल आउटकम्स निकाल सकते हैं अगर हम कॉइन को पाँच बार उछालें। इसी तरह जो हमारा ये है डाइस है उसको कितनी बार, तो अगर देखा जाए एक तरह से तो हमारा जो डाइस है सिक्स इक्वल टू एन वो हमारा दो है, तो हम यहाँ पर दो लिख सकते हैं कि दो बार एक तरह से हमारा उछाला गया है। तो पॉसिबल आउटकम्स हमारे डाइस के कितने हो जाएंगे, थर्टी सिक्स हो जाएंगे। तो इस तरह हमने जो अपना सैंपल स्पेस कितना निकाल लिया, थर्टी सिक्स निकाल लिया। तो हमको एक वैल्यू पता लग गई। दूसरी हमको क्या करनी है, ऐसे पॉसिबल आउटकम्स निकालने हैं जिनके सम चार और छः आए। तो चार और छः के लिए हमको यहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस माइंड लगाना पड़ेगा कि अगर हम डाइस को थ्रो करते हैं तो एक बार अगर हमारा एक और तीन आता है, पहले डाइस में एक आया दूसरे में तीन आया तो ये चार हो गए टोटल, तो एक ये पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। दूसरी क्या है, दोनों में दो दो आ जाएँ, दोनों में दो दो आ जाएंगे तब भी भाई क्या हो सकता है, हमारी जो पॉसिबिलिटी है वो चार हो सकती है। फिर पहले में मान लो पहले ए, पहले में एक था दूसरे में दो था, यहाँ मान लो पहले में तीन आ गया फिर दूसरे में एक आ गया तो इनके भी चार हो गए, तो ये चार के हमारे तीन बन रहे हैं। अब बात करते हैं आठ के, तो आठ के लिए दोनों डाइस में अगर हमारे चार चार आ जाए तो आठ हो जाएगा। फिर यहाँ पर एक डाइस में अगर तीन आ जाए दूसरे में पाँच आ जाए तो पाँच और तीन आठ हो जाएगा। फिर मान लो इसमें इसका उल्टा हो गया, ए, पहले में पाँच आ गया दूसरे में तीन आ गया तो ये आठ हो गया। फिर यहाँ पर मान लो पहले में दो आया दूसरे में छः आया तब भी आठ हो गया, या पहले में छः आया दूसरे में दो आया तब भी आठ हो गया। तो इस तरह से हमारे ये कुछ चांस है कि हमारा डाइस अगर इतनी ऐसे गिरता है तब हमारे चांस है कि हमको फेवरेबल कंडीशन मिल सकती है। तो यहाँ कितने हो गए, one two three four five six seven eight, यानी कि आठ बार चांस है कि ये चीज़ हमारी आ सकती है। तो बस हमको यहाँ probability निकालनी, तो P is equal to total number of four या एट, या आठ और चार है तो कितना आ सकता है, तो यहाँ टोटल हमारे आठ बार हैं तो आठ हो गया अपॉन हमारे टोटल जो आउटकम था वो हमारा थर्टी सिक्स था, यानी कि थर्टी सिक्स बार हमारी ये चीज़ आएगी, नीचे थर्टी सिक्स लिख देंगे, इनको सॉल्व करेंगे टू बाई नाइन, यानी कि हमारा इसका जो आंसर है वो टू बाई नाइन आ जाएगा। तो यही था इसका सॉल्यूशन। आपको कमेंट्स में एक बार चेक कर लेना, अगर कुछ गड़बड़ लगती है तो बताना। बाकी ये जो एग्जाम्पल है ये आपको कमेंट्स में लिख के बताना है। अब मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे से। तो जैसे आपको मैंने यहाँ समझाया था कि मान लो एक हमारे पास बॉक्स है, अब इस बॉक्स के अंदर क्या है, तीस हमारी क्या है, पैरासीटामोल है हमारी, उसके बाद बारह हमारी यहाँ पर क्या है, एस्प्रिन है हमारी, उसके बाद यहाँ पर आठ हमारी क्या है, लीवोसेट्रिजिन हमारी, और जो पाँच है वो हमारी एजिथ्रोमाइसिन है। तो यहाँ पर टोटल देखा जाए चार तरह की हमारी टैबलेट है और टोटल नंबर कितनी है वो आप तो निकाल ही सकते हो, वो सैंपल स्पेस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर है कि what is the probability of getting no paracetamol if we pick one tablet from box. तो अगर मैं क्या करूँ, इस बॉक्स में हाथ डाल के एक टैबलेट निकालता हूँ तो क्या चांस है कि वो टैबलेट हमारी पैरासीटामोल नहीं होगी। ये थोड़ा सा टफ, थोड़ा सा टफ नहीं लेकिन घुमा के मैंने पूछा है। तो अब आपको ये कमेंट्स में इसका आंसर बताना है, थोड़ी सी प्रोसेस भी आप बता सकते हो। तो फटाफट जो है इसका आंसर कमेंट्स में बताओ। बाकी ये बेसिक सी कहानी आपको समझ आई probability की नहीं आई, ये आप कमेंट करके बताओ। कोई भी डाउट्स है तो बता दो। बाकी ये मैंने सिंपल आपको इसलिए बताया कि अभी आप जो है probability के डाउट्स क्लियर कर लो, एक बार आपकी बेसिक probability क्लियर हो जाएगी, then हम क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो से अपने लॉन्ग वाली यानी कि जो ये फॉर्मूले वगैरह वाले, इनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम आगे की कहानी करेंगे। यूनिट फर्स्ट के नोट्स ऑलरेडी वेबसाइट पे डाल दिए गए हैं, नोट्स देख सकते हो, वीडियोस वगैरह देख सकते हो, और किसी भी तरह का कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब शेयर कर सकते हो। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, आप अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा।